सबी दर्शकों का हमारे कारिक्रम में बहुत-बहुत स्वागत है। आज के कारिक्रम में हम बहुत महतुपून संकल्पनाओं पर चर्चा करेंगे। आप सबी स्थितिच उर्जा की धारना से परिच्चत होंगे क्योंकि यह आपकक्षा 11 में भी पढ़ चुके हैं। विध्युत शेत्र के विशय में विस्तार से चर्चा की थी। यहां हम विध्युत शेत्र के अभी लाक्षनिक गुण को जानेंगे और उसे परिभाशित भी करेंगे। हम विध्युत द्वीध्रूव के कारण अलग-अलग बिंदुओं पर विभव भी ज्यात करेंगे थथा यह भी देखेंगे कि यह आर के साथ कैसे परिवर्तित होता है। आवेशों के निकाय के कारण विभव का चिन कैसा होगा? यदि आवेश धनात्मक है या फिर रनात्मक है? इन सभी प्रशनों के उत्तर ढूनने की कोशिश करते हैं आज के कारिक्रम की मदद से आईए अब शुरू करते हैं। गुरूत्विय शेत्र में सहीतियों की स्थितिज उर्जा की ही भाती हम किसी स्थिरवैद्यूत शेत्र में आवेश की स्थिरवैद्यूत स्थितिज उर्जा को परिभाशित कर सकते हैं। इसके लिए एक सरल सी परिस्थिती की कल्पना करते हैं, पहले मूल बिंदू परिस्थित किसी आवेश Q के कारण शेत्र E पर विचार करते हैं, कल्पना कीजे कि हम कोई परिक्षण आवेश Q को आवेश बड़े Q की कारण आवेश Q पर लगे प्रतिकर्शी बल के विरुद बिंदू R से P तक लाते हैं, यहाँ पर Q तथा छोटा Q दोनों धनात्मक हैं, यहाँ दो टिपणिया की जा सकती हैं, पहली परिक्षण आवेश छोटा Q इतना छोटा है कि वह मूल विन्याश को विशुब्द नहीं करता, और दूसरी आवेश Q को R से P तक लाने के लिए हम एक बाहिय बल F external आरोपित करते हैं, और जो प्रतिकर्शी वैद्यूद बल F E अर्थात F external बराबर माइनस F E को यथा तथ्य प्राभावहीन कर देता है, तो यहाँ पर हम देखेंगे, इस तरफ बाहिय बल है और इस तरफ प्रतिकर्शी बल F E, यह दोनों एक दूसरे को प्राभावहीन कर देते हैं, इसका अर्थ यह हुआ कि जब आवेश छोटा Q को R से P तक लाते हैं, तो उस पर कोई नेट बल अथ्वा त्वरन कारे नहीं करता, इसे अत्यांत धीमी नियत चाल से लाया जाता है, इस स्थिती में बाहिय बल द्वारा आवेश पर किया गया कारे, वैध्यूत बल द्वारा किये गई कारे का रणात्मक होता है, तथा पून तह आवेश Q की स्थितिच उरजा के रूप में संचित हो जाता है, और हम यह कारे किस प्राकार लिख सकते हैं, यह कारे होगा, W बराबर कहां से कहां तक, R से P तक, F external into DR, और यह किसकी रणात्मक के बराबर है, प्रतिकर्शी बल के, तो हम इसको लिख सकते हैं, माइनस, R से P, F प्रतिकर्शी बल DR, स्थिर वैद्यूत उरजा के अंतर की परिभाशा, दो बिंदूओं के बीच स्थिर वैद्यूत स्थितिच उरजा अंतर को हम परिभाशित कर सकते हैं, और कैसे? किसी यादरिच्छिक आवेश विन्याश में विद्यूत बल शेत्र में यह अंतर, आवेश को एक बिंदू से दूसरे बिंदू तक बिना त्वरित किये, ले जाने के लिए आवशक बाहिय बल द्वारा किये जाने वाले न्यून्यतम कारे के बराबर होता है, डेल्टा यू इस एकुल्स टू यू पी माइनस यू आर बराबर डबलू आर पी, इस घटना क्राम में दो महतोपून टिपणियां की जा सकती है, पहली किसी स्थिर वैद्यूत शेत्र द्वारा किसी आवेश को एक बिंदू से दूसरे बिंदू तक ले जाने में किया गया कारे केवल आरंभिक तथा अंतिम स्थित्यों अथ्वा बिंदूओं पर ही निर्भर करता है, उस पत पर निर्भर नहीं करता, किसी संग्रक्षी बल का यह मूल अभिलक्षन है, तो यहाँ पर हम आर से पी हम इस रास्ते से इस पत से किसी भी पत से जाएंगे तो इसमें किया गया कारे बराबर होगा, और दूसरा, स्थितिच उर्जा का वास्तविक मान भौतिक रूप से महत्वपून नहीं होता है, केवल स्थितिच उर्जा का अंतर का ही महत्व होता है, हम अनन्त पर स्थिर वैद्यूत उर्जा को शून्यम मान सकते हैं, इस चयन के अनुसार, यदी हम बिंदू को अनन्त पर लें, तब हमें समीकरण प्राप्त होगा, डबलू अनन्त से बिंदू P तक किसके बराबर होगा? यह बराबर होगा स्थितिज उर्जा बिंदू P पर माइनस स्थितिज उर्जा अनन्त पर चुकि यहां पर बिंदू P याद रिच्छिक है इस समी करण में हमें किसी बिंदू पर आवेश छोटा Q कि स्थितिज उर्जा की परिभाशा प्राप्थ होती है किसी बिंदू पर आवेश Q की स्थितिज उर्जा और किसके कारण? किसी आवेश विन्यास के कारण शेत्र की उपस्थिति में यह बराबर होगी बाहिय बल द्वारा आवेश Q को अनन्त से उस बिंदू तक ले जाने में किये गए कारय के बराबर होगी आईए अब आगे चलते हैं और अब हम पढ़ेंगे स्थिर वैद्यूत विभव ये आप सबको पता है कि जितना जादा क्यूं का मान होगा उतना ही जादा ई का भी मान होगा यदि किये गए कारे को आवेश क्यूं से विभाजित कर दे क्या तब भी अनुपात क्यूं पर निर्भर करेगा नहीं क्यूंकि परिणाम स्वरूप जो राशी प्राप्थ होती है वह क्यूं पर निर्भर नहीं करती प्रती एकांक आवेश पर किया गया कारे आवेश विन्यास से संबध विद्युत शेत्र का अभी लाक्षनिक गुण होता है इसमें हमें दिये गए आवेश विन्यास के कारण स्तिर वैद्युत विभव वी की धार्णा प्राप्त होती है बाहिय बलद्वारा एकांक दना आवेश को बिन्दु आर से पी तक लाने में किया गया कारे किसके बराबर है विभव पी पर माइनस विभव आर पर और इसको हम और किसके बराबर लिखेंगे स्थेतिज उर्जा के अंतर डिवाइड़ बाई आवेश क्यूँ आईए अब हम आगे पढ़ते हैं बिन्दु आवेश के कारण कितना विभव होगा हम बिन्दु पी पर मूल बिन्दु से स्थिती सदिश आर के साथ विभव निर्धारित करना चाहते हैं और स्पश्टता की दृष्टी से कापिटल क्यू को धनात्मक लेते हैं हम एकांग धनावेश को अनन्द से उस बिन्दु तक लाने में किया गया कारे परिकलित करेंगे चूंकि किया गया कारे पत पर निर्बर नहीं करता तो हम अनन्द से बिन्दु पी तक अरिये दिशा के अनुदिश कोई सुगम पत का चयन करते हैं किसी मध्यवर्ती बिंदू P डश पर एकांग धनावेश पर स्थिर वैद्युद बल कितना होगा यह बल होगा Q इंटू 1 अपॉन 4 पाई अपसिलो नॉट R डश जो इनके बीच की दूरी है उसका स्क्वेर और यह अरिय सदिश R डश इस बल को R डश से R डश प्लस डेल्टा R तक एकांग धनावेश को ले जाने में किया गया कारे और यह कारे कितना होगा डेल्टा डबलू बराबर माइनस बल इंटू विस्थापन बल Q इंटू 1 अपॉन 4 पाई अपसिलो नॉट R डश का स्क्वेर विस्थापन डेल्टा R डश यह रिनात्मक चेन यहां यह कि डेल्टा R नेगेटिव है और समी करण को फिर हम R डश बराबर अनन्त से R डश बराबर R तक समकालित करने पर बाहिये बलद्वारा किया गया कुल कारे W प्राप्त होगा और यह W किसके बराबर होगा? W बराबर माइनस अनन्त से R तक Q अपॉर पाई अपसलो नॉट इन्टो DR डश समकालित करने पर यह होगा Q अपॉर पाई अपसलो नॉट इन्टो R परिभाशा के अनुसार यह आवेश Q के कारण बिंदू P पर विभव है अताह यह V बराबर कारे के होगा और Q अपॉर इन्टो र यहрах समीकरन आवेश Q के किसी भी चिन्न के लिए सत्य है इसका मतलब यह है कि यदी Q धनात्मक है तो विभव भी धनात्मक होगा और यदी Q रणात्मक है तो विभव भी रणात्मक होगा आएए अब हम देखते हैं विभव वी और वैध्यूत शेत्र ई का दूरी आर के साथ परिवर्तन इस चित्र में हम विभव तता शेत्र का परिवर्तन दूरी आर के साथ देख रहे हैं विभव दूरी के साथ वन अपॉन आर तता शेत्र वन अपॉन आर स्क्वेर के अनुपात में परिवर्थित होते हैं चलिए अब हम एक वैध्यूत द्वीधुरूव के कारण विभव का मान ज्याद करते हैं वैध्यूत द्वीधुरूव दो बिंदू आवेशों Q तथा माइनस Q से मिलकर बनता है इन आवेशों के बीच लगू प्रथकन 2A है इसका कुल आवेश शून्य होता है तथा ये द्वीधुरूव सदिश P का परणाम Q इन्टू 2A है द्वीधुरूव सदिश P की दिशा माइनस Q से Q के साथ अनुदिश होती है यहां हम किसी द्वीधुरूव के कारण वैध्यूत विभव का निर्धारन करेंगे तथा इसकी तुलना एक आवेश के कारण विभव से भी करेंगे हम द्वीधुरूव के केंद्र को मूल बिंदू पर रखते हैं इस प्रकार किसी वैध्यूत द्वीधुरूव के कारण विभव आवेशो Q तथा माइनस Q के कारण विभवों का योग होता है यह योग होगा V बराबर 1 बाइ 4 पाई अपसलो नॉट Q अपॉन R1 और Q अपॉन R2 यहां R1 तथा R2 बिंदू P की क्रम शह Q तथा माइनस Q से दूरिया है अब जमेति द्वारा R1 तथा R2 का मान ग्याद करते हैं इस चित्र में आप देख सकते हैं R1 का स्क्वेर बराबर R स्क्वेर प्लस A स्क्वेर माइनस 2 A R कॉस थीटा इसी तरीके से R2 का स्क्वेर बराबर R स्क्वेर प्लस A स्क्वेर प्लस 2 A R कॉस थीटा होगा आगे बढ़ते हैं अब यह होगा R1 स्क्वेर बराबर R स्क्वेर 1 माइनस 2 A कॉस थीटा अपॉन R प्लस A स्क्वेर अपॉन R स्क्वेर किसके बराबर होगा R स्क्वेर 1 माइनस 2A कॉस थीटा अपॉन R और इसी तरीके से R2 का स्क्वेर भी 1 प्लस 2A कॉस थीटा अपॉन R होगा यहां हम R को A की तुलना में अत्यधिक बड़ा मानते हैं तथा केवल A अपॉन R के प्रथम कोटी के पदों को ही सम्मिलित करते हैं द्वीपद समिकरण का उप्योग करने पर A अपॉन R के प्रथम कोटी के पदों को सम्मिलित करेंगे और देखेंगे यह होगा 1 अपॉन R1 बराबर 1 अपॉन R 1 माइनस 2A कॉस थीटा अपॉन R इसकी पार माइनस एक बटा दो और यह किसके बराबर होगा 1 अपॉन R 1 प्लस A अपॉन R कॉस थीटा के इसी प्रकार 1 अपॉन R2 1 अपॉन R 1 प्लस 2A कॉस थीटा अपॉन R की पार माइनस एक बटा दो और यह भी बराबर होगा 1 अपॉन R 1 माइनस A कॉस थीटा अपॉन R के एकुए अब हम P बराबर Q इन्टु 2A का उप्योग करने पर V बराबर Q अपॉन 4 Пई अप्सुलोनट इन्टु 2 A कॉस थीटा अपॉन R2 इसमें Q इन्टु 2A बराबर होगा P के तो यह होगा P कॉस थीटा अपॉन 4 P अप्सकुलोनट R2 अब P cos theta बराबर P dot r एकांक अब V को हम क्या लिख सकते हैं 1 upon 4 pi epsilon 0 P dot r एकांक upon r square V बराबर plus और minus 1 by 4 pi epsilon 0 P upon r square और यह है विभव द्वीध्रूव के अक्ष जहां पर theta 0 और pi के बराबर है यह वहां पर विभव है निरक्षे विशूवत समतल यानि के theta बराबर pi by 2 में विभव 0 होगा क्योंकि cos theta का मान 0 होता है किसी द्वीध्रूव के वैध्यूत विभव तथा एकल आवेश के वैध्यूत विभव के तुलनात्मक महतुपूर्ण लक्षण समी करोण से स्पष्ट है पहला किसी वैध्यूत द्वीध्रूव के कारण विभव केवल दूरी R पर ही निरबर नहीं करता वरण स्थिति सदिश R तथा द्वीध्रूव आगूल P के बीच के कोण पर भी निरबर करता है और दूसरा अधिक दूरियों पर वैध्यूत द्वीध्रूव के कारण विभव 1 अपोन R स्क्वेर के अनुपात में घटता है ना की 1 अपोन R के अनुपात में जो की एकल आवेश के कारण विभव का एक अभी लाक्षिक गुण है कारेक्रम में आगे बढ़ते हैं और अब आवेशों के निकाय के कारण विभव का मान ज्यात करेंगे किसी आवेशों Q1, Q2, Q3, Qn के ऐसे निकाय पर विचार करते हैं जिनके मूल बिंदु के सापेक्ष, स्थिती सदिश, क्रम शह, R1, R2 और Rn तक हैं यह हम दिए गए चुत्र में भी देख सकते हैं अब हम यह देखते हैं कि बिंदु P पर आवेश Q1 के कारण कितना विभव होगा तो यह विभव होगा V1 बराबर 1 अपॉन 4 पाई अपसलो नॉट Q1 और बिंदु P के बीच में दूरी R1P इसी प्रकार V2 इस आवेश के कारण बिंदु P पर विभव यह होगा 1 बाई 4 पाई अपसलो नॉट Q2 अपॉन R2P इसी प्रकार V3 भी हम लिख सकते हैं V3 बराबर 1 बाई 4 पाई अपसलो नॉट आवेश Q3 और बिंदु P के बीच की दूरी R3P अध्यारोपन के अनुसार समस्त आवेश विन्यास के कारण बिंदु P पर विभव विन्यास के विश्टी गत आवेशों के विभव के बीच गणितिय योग के बराबर होता है और यह बीच गणितिय योग कितना होगा V बराबर V1 प्लस V2 प्लस इसी प्रकार VN तक का विभव का योग इसको हम आगे लिखेंगे V बराबर 1 by 4 pi epsilon 0 V1 का मान यहां से Q1 upon R1P क्योंकि हम 1 upon 4 pi epsilon 0 बहार लिख चुक है प्लस Q2 upon R2P और इसी प्रकार योग करते हुए QN upon RN P तक हम लिख सकते हैं इतना सीखने के बाद चलिए अब हम एक प्रश्न को हल करने का प्रयास करते हैं प्रश्न है 3 into 10 raise to the power minus 8 कूलं तथा minus 2 into 10 raise to the power minus 8 कूलं के दो आवेश एक दूसरे से 15 cm की दूरी पर रखे हैं इन दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा कि किस बिंदू पर वैध्यूत विभव शून्य है और इसको हल करने के लिए आप अनंत पर वैध्यूत विभव शून्य लीजे आईए इसे साथ मिलकर हल करते हैं मान लीजे एक्स अक्ष पर वैवांचित बिंदू पी है जहां वैध्यूत विभव शून्य है यदि बिंदू पी का एक्स निर्देशांक एक्स है तो स्पष्ट रूप से एक्स धनात्मक होना चाहिए और एक्स यदी रनात्मक है तो य अध्यूत विभव जुड़कर शून्य हो जाए यदि एक्स मूल बिंदू ओ तथा एके बीज कहीं स्थित है तो विभव बराबर वन बाई फोर पाई अप्सलों त्री इन्टू टैन्रेस पार माइनस एट अपॉन एक्स इन्टू टैन्रेस पार माइनस टू माइनस टू हमने इसलिए लिया है क्योंकि दूरी सेंटेमेटर में दी गई है इस विभव को शुन्य के बराबर रखते हैं और हम देखते हैं कि एक्स का मान नौ सेंटेमेटर है यदि बिंदू एक्स विस्तारित रेखा ओ ए पर है तो वांचित शर्त के अनुसार थ्री अपॉन एक्स माइनस टू अपॉन एक्स माइनस 15 और इसको हम शुन्य के बराबर रखेंगे तो एक्स का मान कितना होगा एक्स बराबर 45 सेंटेमेटर इस प्रकार धनावेश से 9 सेंटेमेटर तथा 45 सेंटेमेटर दूर रनावेश की ओर वैध्यूत विभव शुन्य है ध्यान दीजे यह यहां परिकलनों के लिए वांचित सूत्र को अनन्त पर वैध्यूत विभव शुन्य मान कर ही व्यूत्तपन किया गया है हमारे दर्शकों के लिए भी एक अभ्यास और है जिसे हल करने की कोशिश कीजिए विध्यूत चतुर धुर्वी के अक्षपर स्थित किसी बिंदू के लिए दूरी आर पर विभव की निर्भरता प्राप्त कीजिए यहां आर अपोन ए एक के बराबर काफी बड़े हैं अपने परिणाम की तुलना एक विध्यूत द्वी धुरूव वह विध्यूत एकल धुरूव अर्थात एकल आविश के लिए प्राप्त परिणामों से कीजिए संकेत के तौर पर आप विध्यूत चतुर धुरूवी को इस चित्र में दो ट्वी धुरूव के समान मान सकते हैं तो आज के कारेक्रम में हमने स्थिर वैध्यूत विभव के बारे में कुछ बाते सीखी हमने क्या क्या सीखा? हमने सीखा स्थितिच उर्जा, स्थिर वैध्यूत विभव, बिंदु आवेश के कारण विभव, द्वी धुरूव के कारण विभव, तथा आवेशों के निकाय के कारण विभव आज के कारिक्रम का अंत मैं आइंस्टाइन के एक कथन से करना चाहूंगी कल्पना ज्यान से जादा महत्वपूर होती है अर्थात जब भी कुछ नया सीखें उसे ज्यान की तरह लेने के साथ-साथ उसके बारे में कल्पना भी करें ताकि कुछ और नया करने की संभावना उत्तुपन हो तो दर्श को सीखते रहें फिर मिलते हैं अगले कारिक्रम में धन्यवाद झाले कारिक्व जब भी करें लुझ से बारे में धन्यवाद